बालों को नेचुरली काला करने का एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सारे इंग्रेडिएंट्स आपके किचन में मौजूद हैं, सब नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, किसी भी तरह का केमिकल यहाँ पे हम नहीं इस्तेमाल करेंगे। और रिज़ल्ट आप देख सकते हो, जैसे आप अप्लाई करोगे ना आपको खुद ब खुद पता चलेगा कि वाकई में ये आपके बालों को कितना काला कर सकता है। ना सिर्फ काला ही, आपके बालों को घना और लंबा भी करता है। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा एक बर्तन लोहे का। लोहे का इसलिए क्योंकि लोहे का बर्तन अगर आप लेते हो तो आयरन के गुण भी मिलेंगे, जो कि आपके बालों को काला भी करेंगे और बालों को बढ़ाने में भी मदद करेंगे। अब इस बर्तन में एक गिलास पानी का मैंने ऐड कर दिया है और ये मेरे हाथ में है कड़ी पत्ता, मीठा नीम हम इसे बोलते हैं, और पोषक तत्वों का भंडार है। कड़ी पत्ते में कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, फास्फोरस, हर तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। विटामिन इसमें भरपूर मात्रा में पाई जाती है। तो ये कुछ पत्तियां आपको लगभग एक मुट्ठी के करीब यहाँ पे कड़ी पत्ते की लेनी है। अब मैंने लिया है ये फेनुग्रीक सीड्स, मेथी दाना, जो कि एक तो हमारे बालों को silky और शाइनी बनाने में हेल्प करता है और बालों की ग्रोथ को भी प्रमोट करता है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं तो बालों के झड़ने को भी ये रोकता है। एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे मेथी दाना लिया है और ये है एक चम्मच आंवला। मैंने यहाँ पे पाउडर नहीं लिया है, जैसा आप देख रहे हो। जो हम मार्केट से पाउडर वाले आंवला लेके आ, आते हैं ना, तो वो मतलब उतने प्योर नहीं होते हैं, उस तरह से हमें फ़ायदा नहीं मिलता जितना कि आंवला एक तरह से वरदान है बालों की ग्रोथ के लिए। और नेचुरली आपके बालों को काला करने के लिए आंवला ही इकलौता एक ऐसा इंग्रेडिएंट है। तो आपको एक चम्मच आंवला लेना है और ऐसा ही सूखा वाला जो मैंने लिया है, अगर आप जल्दी रिजल्ट चाहते हो तो। बाकी अगर ना मिले, प्रोवाइड ना हो तो आप पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। अच्छा, ये मैंने लिया धनिया, सूखा हुआ धनिया जो कि हम मसाले की तरह इस्तेमाल करते हैं, यही वाला आपको लेना है। इन केस अगर ना हो तो आप जो पत्तियाँ आती हैं, धनिया की पत्तियाँ, हरा वाला धनिया होता है, वो भी ले सकते हैं, क्योंकि हम सारी चीज़ों को आगे बॉईल करने वाले हैं। और धनिया आयरन भरपूर मात्रा में इसमें होता है, बहुत सारे पोषक तत्व तो इसमें पाए जाते हैं। इसके अलावा ये मैंने एक नींबू, इसका रस मैंने निचोड़ दिया था और बाकी जो छिलका है यही आपको लेना है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है, सिट्रिक एसिड पाया जाता है, तो बालों को काला करने के लिए और आपके बालों को silky शाइनी बनाने के लिए, साथ ही बालों की ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए बहुत कारगर होता है। तो जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ पे लिए हैं ना, सब के सब आपके बालों को काला करने के लिए भी हेल्प करते हैं और आपके बालों की ग्रोथ को भी प्रमोट करते हैं। फिर चाहे आपको बालों से रिलेटेड कोई भी समस्या क्यों ना हो, जैसे अगर डैंड्रफ आपको होता है तो उसके लिए भी नींबू बहुत ज़्यादा कारगर है। तो अब मैंने इसे बॉईल होने के लिए गैस पे चढ़ा दिया है। पहले हाई फ्लेम पे एक बार बॉईल आने दिया, फिर बिल्कुल लो फ्लेम कर दिया और लो फ्लेम पे ही आपको भी इसे पकाना है कुछ देर तक, जब तक ये हमने एक गिलास पानी लिया है तो ये हमारा आधा न रह जाए। जब आपका पानी आधा रह जाएगा, जैसे अभी आप देख रहे हो, उसके बाद एक और इंग्रेडिएंट हम इसमें ऐड करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या है वो इंग्रेडिएंट? वो है आपका चाय पत्ती। चाय पत्ती एक तो बालों को नेचुरल कलर देने के लिए इस्तेमाल की जाती है, जैसे आप बॉईल करते हो ना चाय पत्ती, या फिर आपने बहुत बार देखा होगा कि मेहंदी को एक बढ़िया गाढ़ा कलर लाने के लिए चाय पत्ती का इस्तेमाल किया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट से ये भरपूर होती है, तो आपकी hair growth को भी प्रमोट करती है, बालों को silky शाइनी बनाती है और बालों को एक नेचुरल कलर भी देती है। तो इसलिए आपको चाय पत्ती इसमें ऐड करनी है एक चम्मच के करीब। लेकिन जब आप चाय पत्ती ऐड कर रहे हो, जैसे मैंने आपको बताया कि जब पानी आधा हो गया तब हमने इसमें चाय पत्ती ऐड की, और अब आपको इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। जैसे हम चाय पत्ती मतलब चाय बनाते हैं ना, उस टाइम पे लगभग दो तीन बॉईल आने देते हैं, तो बस वैसे ही आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता इसे, क्योंकि अगर ज़्यादा पकाओगे तो ये हानिकारक हो जाती है। इसलिए इस टाइम पे आपको इसे ऐड करना है और दो तीन बॉईल आने देने के बाद गैस को बंद कर लेंगे और जो ये हमारे पास जो भी हमने ये तैयार की है रेमेडी, इसको हम छलनी की हेल्प से छान लेंगे अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट, क्योंकि इसके अंदर अभी बहुत सारा पानी है, तो अच्छी तरह से आप दबा दबा करके इस तरह से चम्मच की हेल्प से सारा जो भी ये पानी है इसे हमने निकाल लेना है। आप यहाँ पर एक कॉटन के कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी हेल्प से भी आप सारा जो भी ये हमारे पास पानी है तो उसे आप निकाल सकते हैं। जैसे भी आपको सूटेबल लगे उस तरीके से आप निकालिए। थोड़ा सा हम इसे ठंडा होने देंगे, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे ऑयल। मैं यहाँ पे ले रही हूँ नारियल का तेल। नारियल का तेल बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। विटामिन ई इसमें भरपूर मात्रा में पाई जाती है। आप यहाँ पे ऑयल अपनी चॉइस से ले सकते हो, जैसे सरसों का ऑयल आप इसमें ऐड कर सकते हैं, बादाम ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। जो भी ऑयल आप अपनी hair growth के लिए इस्तेमाल करते हैं वो सारे ऑयल आप इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हर एक ऑयल में अलग-अलग तरह के पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो कोशिश कीजिए कि एक एक चम्मच आप तीन से चार टाइप के ऑयल इसमें ऐड करें। तो मैंने यहाँ पे ऑलिव ऑयल, सरसों का ऑयल, कैस्टर ऑयल, मेरे पास ये ब्लैक वाला है जो कि hair growth के लिए बहुत बेस्ट रहता है। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो, जो बिल्कुल एक ट्रांसपेरेंट कलर में होता है, वो भी आप ऐड कर सकते हो। वो भी विटामिन ई से भरपूर होता है। हम अपनी स्किन के लिए और बालों के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं। नारियल का तेल यहाँ पे पिघल नहीं रहा था क्योंकि हमारे यहाँ पे अभी भी सर्दी है। आप बोलोगे अप्रैल के मंथ में, तो जी हाँ, अभी बारिश हो रही है और पहाड़ों पे ठंडी है। थोड़ी सी देर के लिए मैंने इसे गर्म किया और अच्छी तरह से फिर सारे ऑयल जो है ना इसमें मिक्स हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा आपको गर्म नहीं करना है, बस हल्का सा, ताकि नारियल का तेल इसमें मिक्स हो जाए, इतना सा ही मैंने किया। और इसके बाद चलिए अब इसे अप्लाई करते हैं। किस तरह से आपको अप्लाई करना है वो भी बहुत ज़रूरी है।
सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, अपने बालों को इस तरीके से दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। एक चीज़ आपको बता दूं कि सिर्फ एक ही बारी में आप इस्तेमाल करोगे और बहुत ज़्यादा बाल काले हो जाएंगे, जैसे कि मार्केट वाली डाई जो केमिकल वाली डाई होती है उससे उसकी तरह, तो ऐसा नहीं होता है। हाँ, थोड़ा फ़र्क आपको नज़र आएगा पहली ही बार में। इंस्टेंटली आपके बालों का झड़ना बिल्कुल कम हो जाता है, आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी तरह से होने लगती है। लेकिन बालों को काला करने के लिए आपको इसे रेगुलरली इस्तेमाल करना पड़ता है। और एक चीज़ और कि अगर आप इसमें ऑयल ना भी ऐड करना चाहें तब भी आप इसे स्प्रे बॉटल में डाल करके भी अपने बालों में इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर ऑयल आप डालते हो, क्योंकि ऑयल भी हमारे बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अब देखिए कॉटन की मदद से ये बहुत ईजिली, क्योंकि लिक्विड है पूरी तरह से, तो अगर आप कॉटन की मदद से इसे अपने बालों में लगाते हो, बिल्कुल जड़ों में आपने लगाना है, अच्छी तरह से मसाज करना है। आप इसे अपने बालों की फुल लेंथ में भी अप्लाई कर सकते हो, जैसे कईयों के बाल पूरे सफ़ेद हो गए होते हैं तो फुल लेंथ में भी आप अप्लाई कर सकते हो। हमने इसमें ऑयल ऐड किया है तो बालों की लेंथ में भी ऑयलिंग की ज़रूरत होती है, तो इस तरह से आप फुल लेंथ में भी अप्लाई कर सकते हो। और जब आप अपने बालों को वॉश करोगे तो आपको पहली ही बार में अपने बालों में एक मतलब भारीपन महसूस होगा, आपको लगेगा कि नहीं बाकी कुछ तो हमने यूज़ किया था जिसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा हमें देखने को मिला है। तो इस तरह से आपकी hair growth को भी प्रमोट करता है। बाकी रिजल्ट मैं आपको दिखा रही थी थोड़ा सा आगे से, जो साइड में अपने मैंने क्लिप्स लगा रखे हैं। और इस तरह से आपको बहुत ही अच्छी तरह से इसे अपने बालों की मतलब बिल्कुल ताकि आपके सारे स्कैल्प में अच्छे से लग जाए।
लगाने के बाद लगभग एक घंटा तक आपने इसको अपने बालों में रखना है मिनिमम। मैक्सिमम आप कितनी देर भी रख सकते हो, ओवरनाइट भी रख सकते हो, किसी तरह के साइड इफ़ेक्ट नहीं है। फिर आप शैम्पू कर सकते हो। वीडियोज़ अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा इसी तरह के और भी अच्छे वीडियोज़ के लिए।